हेलो बच्चों, मैं Shikha Learn Smart with Ashok Bakaria की क्लासेस में एक बार फिर से वेलकम है। बच्चों ट्वेल्थ क्लास के एग्ज़ाम शुरू होने ही वाले हैं और मुझे लगता है कि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही है। अगर अच्छी चल रही है तो उसको और अच्छा करने के लिए हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो आज जो हम आपके लिए फिर से लेके आए हैं integrals का ही हमने शुरू करा था, आपको पता होगा। आज हम नेक्स्ट उसका पार्ट करेंगे। मैंने आपको समझाया था कि अलग-अलग तरह की जो इंटीग्रेशन होती है उसको कैसे सॉल्व करते हैं। आज हम अलग एक और तरह की लेके आए हैं जिसको हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। देखिए, तो पहली बात यह है कि मैंने पिछले सेशन में आपको ये बताया था कि अगर स्क्वायर की टर्म है या फिर ओवर में कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है, आपको किस तरीके से सब्स्टिट्यूशन लगा के उसको सॉल्व करना है, ठीक है। जिन बच्चों ने प्रीवियस सेशन नहीं देखा है प्लीज़ ज़रूर देखिए, काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए, x plus two over two x square plus six x plus five. तो हमारे दिमाग में सबसे पहला चीज़ क्या आएगी कि चलिए इसको सब्स्टिट्यूट करते हैं, मीन्स कि इसको टी के बराबर ले लेते हैं, फिर देखते हैं क्या बनता है। लेकिन बच्चों, अगर हम इस चीज़ को टी ले लेते हैं नीचे वाले को, तो ऊपर वाला कुछ भी नहीं बन रहा है, ऊपर ऐसा कुछ भी नहीं है। ऊपर आपके पास में है x plus two over two x square plus six x plus five, मतलब कि अगर आप सब्स्टिट्यूट टी भी कर लोगे तब भी ये आंसर नहीं आने वाला है, ठीक है। तो जिसके लिए एक अलग से एक मेथड आता है कि अगर आपके पास में ऊपर की जो टर्म होती है उसको हम as a P x plus Q ले लेते हैं, ठीक है। आपको करना क्या है, जो भी आपके ये जो ओवर में टर्म लिख रखी है इसको आपने क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है with respect to x. A को बाहर रखना है and differentiate with respect to x, means कि two x square plus six x plus five and plus b. तो इस तरीके की टर्म्स जो होगी वो हमारी हेल्प करेगी। क्लियर? क्या करना है आपको, पहले पहचान करनी है सबसे पहले। तो देखिए सब्स्टिट्यूशन तो आपने पढ़ी रखी है, तो सब्स्टिट्यूशन में सबसे पहले हमको ये देखना है कि यार सब्स्टिट्यूट करके इसका आंसर आता है या नहीं आता है। अगर नहीं आता है तब आपने पी एक्स प्लस क्यू का हेल्प लेनी है, ठीक है। इसको पार्ट्स में तोड़ना है, पार्ट्स में तोड़ के फिर इसको सॉल्व करना है। तो पहला टारगेट हमारा क्या होना चाहिए कि पी हमको सब्स्टिट्यूट करके टी करना नहीं आएगा, फिर इसके ऊपर चलना है। दूसरी बात को ध्यान से समझिएगा कि जब आप ये वाला मेथड लगाओगे P x plus Q and A और डिफ्रेंशिएट नीचे की टर्म एंड प्लस बी, तब आपको ध्यान रखना है कि इसकी पावर जो ऊपर है कि वो लोएस्ट होनी चाहिए। मतलब कि ये जो मेथड है ये तभी आपका एप्लीकेबल होगा जब यहाँ पे पावर छोटी होगी। अगर नीचे क्यूब है ऊपर स्क्वायर होगा, नीचे फोर है देन ऊपर थ्री होगा। अगर ये दोनों इक्वल है मतलब एक्स स्क्वायर एंड नीचे एक्स स्क्वायर, तब भी ये मेथड नहीं चलेगा। और अगर ऊपर की बड़ी है नीचे की छोटी है, मीनिंग क्या कि ऊपर x की पावर थ्री और नीचे x की पावर टू है, तब भी ये मेथड नहीं चलेगा। ये तभी चलेगा जब आपका जो है ऊपर पावर छोटी और नीचे पावर बड़ी हो। इज दैट क्लियर? ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को अब हम कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। इस केस में पी एक्स प्लस क्यू आपके पास में क्या आ जाएगा, वो आएगा x plus two, x plus two is equal to क्या आएगा ए, एंड डिफ्रेंशिएट किसको करना है आपने, अंदर वाले इस टर्म को, मतलब कि जो नीचे आपके दे रखी है, ठीक है। आगे आएगा प्लस बी, यहाँ पे प्लस बी, ठीक है। अब देखिए x प्लस टू तो एज इट ही रखना है, क्योंकि हमने x प्लस टू को इस चीज़ के बराबर करना है और x प्लस टू की जगह पे यहाँ पे जो आंसर होगा वो सब्स्टिट्यूट करना है, ठीक है। तो देखिए क्या आएगा, a पावर रिड्यूस कर देंगे, then four x plus six and five की करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगी। और यहाँ पे तो बी अलग से अकेला ही रखा है तो उसको ऐसे ही रहने देंगे। अब इसको थोड़ा सा खोल के लिख लेते हैं, तो four a x plus six a and plus b, और यहाँ पे है एक्स प्लस टू। तो आपने बच्चों कोफिशिएंट इक्वेट करने हैं, ठीक है, किसके, एक्स के, एक्स स्क्वायर है देन उसके करने हैं, एक्स है देन उसके करने, मतलब कि इन दोनों को इक्वेट करना है, एक्स और एक्स को, जिसके पीछे एक्स एक्स लिखा है उसको एक लाइन में लिख लेते हैं, ऐसे करके लिख लिया, एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो गया, then a is equal to one by four आ गया। चलो एक्स की स्टोरी हो गई खत्म। अब ये जो है six a plus b without variable means की कांस्टेंट टर्म, तो हमारी कांस्टेंट टर्म यहाँ पे क्या है, टू है। अगर यहाँ पे कांस्टेंट टर्म टू ना हो, अगर यहाँ पे कांस्टेंट टर्म टू ना हो तो आपने सिक्स ए प्लस बी को इक्वल रखना है किसके, जीरो के, अगर नहीं है, अगर है तो इक्वल्स टू टू ही आएगा। ये आपने निकाल लिया one by two, put this equation, ठीक है, इसमें आपने पुट कर देना है one by four and plus b is equal to two, cancel out कर लो जो जो कैंसिल आउट होते हैं, थ्री एंड टू। तो हमारे पास में क्या आएगा यहाँ पे कि v is equal to two minus three by two over one and b is equal to two four and minus three and b is equal to one by two. तो ये हमारे पास में ए भी आ गया, बी भी आ गया, ठीक है। ये इस टाइप का जो देखिए इंटीग्रेशन का जो क्वेश्चन है पेपर में बनता ही बनता है और डेरिवेटिव से ज़्यादा आता है, डेरिवेटिव से ज़्यादा आता है। तो बच्चों को हर एक मेथड पे काम करना है कि कौन सा कैसे आ, आता है, ठीक है। ये नहीं मैं कह सकती कि ये इंपॉर्टेंट नहीं, आप हाईलाइट करिए, वो भी इंपॉर्टेंट है और अपनी जगह पे ये भी इंपॉर्टेंट है। क्लियर। अब आपने ए निकाल लिया वन बाय टू, बी निकाल लिया, sorry one by four, b निकाल लिया वन बाय टू। अब आपको इसमें पुट करना है, इसके अंदर पुट करना है, ठीक है, कर दीजिए पुट, पुट कर देते हैं, यहाँ पे लिखते हैं क्या आएगा, थोड़ा सा ऐसा करते ए और बी की वैल्यू में लिख रहे हैं यहाँ पे, ए वन बाई फोर आया है एंड बी वन बाई टू आया, बाकी इरेज कर देते हैं, है ना, क्योंकि जगह थोड़ी है। यहाँ पे x plus two and a four x plus six and plus b. अब ए की वैल्यू कितनी निकाली, वन बाई फोर पुट कर दीजिए, फोर एक्स प्लस सिक्स आ गया और बी की वैल्यू आई वन बाई टू। किसकी जगह पे लाइए, वन एक्स प्लस टू की जगह पे। तो जहाँ पे एक्स प्लस टू है वहाँ पे आपने ये जो दो वैल्यूज निकाली है उनको भरना है, मतलब यहाँ पे रखना है। तो आप लिख दीजिए एक्स प्लस टू की जगह पे क्या आएगा, one by four, four x plus six and plus one by two ऐसे करके, and over two x square plus six x plus five and d x. यहाँ तक बात समझ में आ गई आपको, क्या किया हमने कि जो चीज़ थी उसको पुट करके अब ये नहीं एक चीज़ बना ली है, अब हमने इसी को सॉल्व करना, इसको थोड़ा सा ढंग से लिख लेते हैं। देखिए अलग अलग करके लिख लें, इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ, वन बाई फोर को इंटीग्रेशन से बाहर रख लेते हैं, ठीक है, और अंदर का यहाँ पे आएगा four x plus six over two x square plus six x plus five into d x, मतलब इसको सेपरेट कर लेना है एंड वन बाई टू को अलग से सेपरेट कर लेना है। एंड यहाँ पे आएगा वन बाई टू, फिर से आपका कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट टर्म की होती नहीं है तो उसको इंटीग्रेट के साइन से बाहर रख लेना है। तो अब अंदर आ जाएगा यहाँ पे two x square six x and plus five and d x. अब आपके पास में देखिए दो बन गई हैं, ठीक है, दो आ गई हैं, तो इसको आपने एज ए आई वन रखना है और इसको एज ए आपने आई टू रखना है। पहले आई वन को सॉल्व करेंगे, फिर आई टू को करेंगे, फिर दोनों को एक ही जगह पे पुट कर देंगे। क्लियर? क्वेश्चन लेंथ ही है बट करना तो पड़ेगा, ठीक है, आता है पेपर में इस तरह का। तो वन बाय फोर को बाहर लेने के बाद हमने इस चीज़ को सॉल्व करना है। अब आप इस चीज़ को ध्यान से देखिए, two x square plus six x plus five, अगर मैं इसको टी के बराबर ले लूँ तो ये आपका फोर एक्स प्लस सिक्स बन जाता है, बन जाता है ना। अभी मैंने क्या कहा कि आपके पास में टी सब्स्टिट्यूशन आप लगा सकते हो, ठीक है, two x square six x plus five, पहले आई वन को सॉल्व कर लेते हैं जो कि यहाँ पे मैंने लिख लिया आई वन, ठीक है। अब देखिए क्या आएगा, क्या करना है, put two x square plus six x plus five is equal to t, differentiate on both side with respect to x. तो यहाँ पे आएगा फोर एक्स, यहाँ पे आएगा सिक्स, यहाँ पे आएगा d t over d x, मतलब क्या four x plus six into d x is equal to d t, ठीक है। तो ये बन जाएगा वन बाई फोर बाहर रख लीजिए and four x plus six d x इसकी जगह पे आएगा डी टी और यहाँ पे टी। तो ये आपको पता है कि one by t is equal to log t, तो one by four log t, t की जगह पे आप डायरेक्ट लिख सकते हो two x square six x plus five plus c. तो I one तो हमने क्या कर लिया, सॉल्व कर लिया, ठीक है। अब हम करेंगे आपका आई टू सॉल्व। तो आई टू कैसे होगा, आई टू मेरा निकला था वन बाई टू, ठीक है, One over two x square plus six x and plus five and into d x. तो इसमें देखिए क्या करेंगे हम, थोड़ा सा सोचिए क्या कर सकते हैं इसको, हम क्या कर सकते हैं। हमने रूल्स पढ़े थे, x square plus a square, x square minus a square, under root x square plus a square. तो उस टाइप में इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि टी वाला तो कोई ऐसा इसमें कुछ हमको लग नहीं रहा है, हमको इसको किसी फॉर्मूले में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो या तो आप इसको क्या करोगे, मिडल टर्म स्प्लिटिंग करोगे, ठीक है। मिडल टर्म स्प्लिटिंग करके देख लीजिए क्या बनता है। तो ये आएगा दस, दस बीच में फैक्टर्स नहीं बनेंगे, तो कैसे करेंगे, बाय पार्ट्स करेंगे, ठीक है। Two x square plus five. तो पहले मैंने बताया था कि किस तरीके से हम उसको फैक्टर्स में कन्वर्ट करने का क्या रूल था कि फर्स्टली हमने एक्स स्क्वायर को क्या कन्वर्ट करना है, यूनिटी में बनाना है। जिसने प्रीवियस सेशन नहीं देखा है प्लीज़ पहले जाके वो देखिए, तभी आपको समझ में आएगा कि मैं क्या कह रही हूँ। ऐसे नहीं तो आपकी सिर से ऊपर ऊपर ही जाएगा कि पता नहीं क्या बोल रही है। तो पिछला सेशन जरूर देखिए, जो भी हमने थ्री पार्ट्स उसके कर रखे Integrals के, उनको अच्छे से देखिए, ठीक है। पहले हम इसको यूनिटी बनाएंगे। यूनिटी मीन्स मैंने बताया, बता रखा है कि यहाँ पे वन बनाएंगे, ठीक है। Then x square by two, तो वन बन जाएगा ना, जैसे कि इसको ऐसे करेंगे टू से डिवाइड करेंगे तो वन बन जाएगा। अब यहाँ पे सिक्स एक्स बाई टू आ जाएगा, यहाँ पे फाइव बाई टू आ जाएगा, तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर, ये आएगा आपका थ्री एक्स और ये आएगा फाइव बाई टू। अच्छा जी, यूनिटी बनने के बाद मैंने क्या कहा था कि इन दो को पहले ऐसे ही उतार लेना, आपने जैसे लिखा है। अब इसके बाद क्या करना है कि जो x का कोफिशिएंट है उसको डिवाइड करना है टू से, उसी का ही होल स्क्वायर आपने ऐड करना है और उसी का ही होल स्क्वायर आपने माइनस करना है। मैंने समझा रखा था आपको, ठीक है। अब आपको अच्छे से पता होगा कि ये कौन सा रूल लगेगा, ये भी मैंने बता रखा है। क्या लगेगा, x plus three by two का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे minus nine by four plus five by two, तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए, x plus three by two का होल स्क्वायर माइनस यहाँ पे फोर आएगा, माइनस नाइन और <clears throat> टू, हाँ जी टेन, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका वन बाई फोर। क्या आएगा यहाँ पे, x plus three by two का whole square plus one by two का होल स्क्वायर, मतलब कि ये पूरा का पूरा एज ए आपका क्या चलेगा, x चलेगा, और ये आपका क्या चलेगा, a चलेगा, ठीक है। ये आपने t सपोज कर लेना है और t प्लस ए स्क्वायर का रूल यहाँ पे लगा लेना है, ठीक है। अगर मैं बार बार तभी कह रही हूँ कि जिन बच्चों ने प्रीवियस सेशन नहीं देखा है उनको तो फिर ये पूरा पल्ले पड़ेगा ही नहीं, वो तो पता नहीं किस उसमें सोच रहे होंगे कि पता नहीं क्या करवा रही है। तो प्लीज़ प्रीवियस सेशन जरूर देखिए, और मैं पक्का नहीं कहती पर इस टाइप का अलग अलग टाइप का क्वेश्चन आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब हमारे पास में क्या है, उसको सारा का सारा सॉल्व करके आई टू को, यहाँ पे आ गया ये x प्लस थ्री का टू का होल स्क्वायर, ठीक है, एंड प्लस वन बाई टू का whole square and into d x आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, इसको टी सपोज कर लेते हैं, कर ले टी सपोज कर लेते हैं। तो x plus three by two is equal to t. एक चीज को ध्यान से सुनिएगा, क्या आप सोचोगे कि मैं इसको सीधा टी लिख दूं फिर बात बन जाएगी, आप इधर भी सोचिए, इसको भी dt में कन्वर्ट करना है, आधा अधूरा काम करके नहीं चलना है, ठीक है। आप इसको क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये वन आएगा और ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, and is equal to d t over d x, तो ये बन जाएगा d x is equal to d t. तो डायरेक्ट आप यहाँ पे पुट कर सकते हो डी टी, पर इस चीज़ का ध्यान रखना कहाँ से आया, ठीक है। One by two is equal to sorry integrals and यहाँ पे टी का स्क्वायर एंड प्लस ए का square and into d t. अब आपको याद होगा x square plus a square किसके इक्वल था, आपको याद होगा कि x square plus a square किसके बराबर था हमारे पास में, क्या था, one by a tan inverse x over a and plus c. तो वन बाय ए यहाँ पे क्या है, वन बाय टू, क्या था, वन बाय टू था, तो यहाँ पे आप लिखोगे वन बाय टू और टेन इनवर्स और वन बाय टू, और पहले से ये वन में था तो ये क्या चला जाएगा, ये ऊपर जाके टू बन जाएगा, ऐसे करके लिखेंगे इसको टू टेन इनवर्स एक्स की जगह पे सारा का सारा क्या था, ये आएगा, मतलब टी आएगा। अगर इसके अकॉर्डिंग देखें टी आएगा तो टी यहाँ पे क्या है, x plus three by two and फिर से ओवर टू, तो वो यहाँ पे आ जाएगा टू, ठीक है, एंड प्लस सी। तो इस तरीके से आपका क्या आएगा, आंसर आएगा। लेकिन पहले आपने क्या करना है, I one और आई टू को ऐड करना है, ठीक है। अब मैं आपको पूरी एक बारी से दोबारा से बताती हूँ कि अगर आपको करना क्या है, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आपके उसमें दे, दे दिया हो कि टू एक्स स्क्वायर है एंड से टू एक्स है, समथिंग टू कुछ भी ले लीजिए, two x square plus six x and plus four, अगर वो आपके पास में सब्स्टिट्यूशन से आता है, अगर नहीं आता है तब आपने किसकी हेल्प लेनी है, पी एक्स प्लस क्यू की and is equal to a and differentiate करना है इसको एंड प्लस बी, ठीक है। अब जो आगे जितना भी चैप्टर आपका आएगा ऑल डिपेंड ऑन कि आपको मेथड को ध्यान में रखना है, कैलकुलेशन तो बच्चों को ट्वेल्थ वालों को आती ही है, मेथड ध्यान रखना है कि कौन सा हमने अप्लाई करना है। Is that clear? चलिए एक आपका बुक से मैं क्वेश्चन देख रही हूँ, आपकी बुक में एक क्वेश्चन है x plus three over x square minus two x X square minus two x minus five, इसको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। समझ आ गई बात। पहले क्या चेक करेंगे कि सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं कि अगर इसको टी मान लेते हैं तो टू एक्स नहीं बनेगा, बात खत्म। आप किसकी हेल्प लेंगे हम, पी एक्स प्लस क्यू की। तो हम क्या करेंगे कि x plus three is equal to a and differentiate करेंगे किसको, इसको two x square minus two x and minus five bracket close plus b, ठीक है। करने के बाद x plus three is equal to a as it into two x minus two and plus b. आप क्या करेंगे, a two x minus two a plus b, equate the coefficients, ठीक है, किसके, x के। तो हमारे पास में आएगा two a x is equal to x, x x cancel out, then a is equal to one by two, a is equal to one by two, ठीक है। उसी हिसाब से हम क्या करेंगे, minus two a plus b is equal to three and यहाँ पे ए मैंने क्या लिया था, वन बाय टू, पुट कर दीजिए यहाँ पे, and plus b is equal to three, ये कट जाएगा, ये बनेगा minus one and b is equal to four. दूसरी तरफ जाके प्लस का ए भी आ गया, बी भी आ गया। अब x plus three is equal to a की जगह पे वन बाय टू, ठीक है, और उसके बाद ये वाली वैल्यूज आपने लेके चलनी है बच्चों, इसमें वैल्यूज पुट करनी है, जो डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं उसमें नहीं करनी है, क्लियर। इसके बाद आपने इसके अंदर वैल्यूज को पुट करना है ए एंड बी को, जो आपने डिफ्रेंशिएट करके दूसरे नंबर पे आया है, क्लियर। तो यहाँ पे a one by two and into two x minus two and plus four, ठीक है। होगी बात समझ कि x प्लस थ्री आप किसके बराबर बन गया, one by two into two x minus two plus four. अब एक इंटीग्रल बना लेते, ठीक है, integral one by two two x minus two and plus four and all over x square minus two x minus five and d x. अब इसको दो पार्ट्स पे ब्रेक कर लेते हैं। अभी मैंने बताया आपको कि कैसे ब्रेक करेंगे, तो एक पहले ब्रेक कर लेते हैं, वन बाय टू अब बाहर ले लेंगे क्योंकि कांस्टेंट है। यहाँ पे आएगा two x minus two and over x square minus two x minus five into d x, ठीक है। उसके बाद है प्लस फोर, फोर को बाहर ले लेंगे और अंदर फिर से क्या बच जाएगा, x square minus two x minus five and into d x, ठीक है। इसको हम मान लेंगे आई वन, आई वन और इसको मान लेंगे आई टू। तो फर्स्टली हम किसको सॉल्व करेंगे, आई वन को। चलिए करते हैं आई वन को सॉल्व। तो आई वन आपके पास में आएगा one by two Two x minus two over x square minus two x minus five and into d x, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को, अब आप देखोगे कि अगर हम नीचे वाले को t मान लें तो ऊपर टू एक्स माइनस टू बन जाता है, ठीक है, बन गया ना, पहले नहीं बन रहा था, तब हमने किसकी हेल्प ली थी, पी एक्स प्लस क्यू की। तो अब यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर मैं पुट कर लूँ x square minus two x minus five को टी के इक्वल और इसको डिफ्रेंशिएट कर दें हम with respect to x on both side, then we get two x minus two is equal to d t and यहाँ पे आएगा इंटू डी एक्स, ठीक है। तो two x minus two into d x is equal to d t, then one by two यहाँ पे आएगा d t and over x square minus two x minus five किसके बराबर लिया था, टी के इक्वल, तो यहाँ पे आएगा टी, तो यहाँ पे वन बाई टी, यहाँ पे आएगा log टी प्लस सी। तो टी की जगह पे आप क्या वैल्यू रखोगे, जो आपने सब्स्टिट्यूट करी थी, जो मानी थी, x square minus two x and minus five mode में एंड प्लस सी। तो I one का आंसर मेरा ये आ गया, ठीक है। अब इसी तरीके से मुझे क्या सॉल्व करना है, आई टू, चलिए करते हैं। तो आई टू मेरे पास में क्या था, four and integrate x square minus two x minus five and यहाँ पे आएगा डी एक्स, ठीक है, उसको मैं इरेज कर देती हूँ, देखो। अब इसमें मुझे क्या करना है बच्चों, फिर से फॉर्मूला बनाना है, कौन से, जो अभी हमने पीछे पढ़ रखे थे, लेकिन क्या करना पड़ेगा, पहले सोचते हैं कि मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से होता है। देखिए होता है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से x square minus two x minus five नहीं होता, तब हम किसकी हेल्प लेंगे, पार्शियल फ्रैक्शन की, ठीक है। तो हम लिखेंगे x square minus two x minus five, x square minus two x, two से डिवाइड, ठीक है, टू से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, किसके कोफिशिएंट को, एक्स के कोफिशिएंट को, तो वन को हमने क्या करना है, ऐड करना है और वन को ही माइनस करना है एंड माइनस फाइव, ठीक है। यहाँ पे क्या बन के आएगा हमारे पास में, x square minus two x plus one minus one minus five, तो ये बन जाएगा यहाँ पे x माइनस वन का होल स्क्वायर और ये बन जाएगा माइनस सिक्स। अब माइनस सिक्स जो है ये किसी का भी मतलब आपका, आपको पता होगा, आई थिंक माइनस सिक्स नहीं बनता है, ठीक है। तो आप इसको अंडर रूट में भी रख सकते हो, अंडर रूट में भी रख सकते हो, कैसे, ऐसे करके अंडर रूट करके फिर इसका होल स्क्वायर कर सकते हो कि जैसे कट गया तो सिक्स ही बनेगा, ठीक है। ये तो अभी अभी ये तो समझाने वाली कोई ऐसी चीज़ नहीं क्योंकि अब आपको आनी ही चाहिए, ठीक है। अब हमारे पास में जो नई चीज़ बन के आई है I two is equal to four over x minus one का square and minus under root six का स्क्वायर, और यहाँ पे आएगा क्या, मतलब कि इसका करेंगे तो सिक्स ही बनेगा, ये हमने अरेंजमेंट करी है उसको करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा dx, तो यहाँ पे क्या करेंगे, put x minus one is equal to t ले लेंगे, फिर से इसको क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो ये बनेगा dx is equal to d t के बराबर, तो पुट कर दीजिए वैल्यू। तो हमारे पास में आएगा I two is equal to four one by t का whole square and minus under root six का whole square and into d t. मैंने आपको बताया ना कि जो सब्स्टिट्यूशन करते हैं, जिस वेरिएबल में लिखते हैं उसी में ही हमको लिखना ही पड़ता है, ठीक है। अब देखिए हमारे पास में रूल था x square minus a square का, याद हो आपको, one by two a log x minus a over लो x plus a and plus c, ठीक है, यही था ना। तो इसमें अप्लाई करेंगे, क्या रूल था आ, किसका, इसका इंटीग्रेशन यहाँ पे था x square minus a square and into d x का रूल लिख रही हूँ मैं, ठीक है। One by two a log x minus a x plus a and plus c, तो बस यही यहाँ आपने इसको अप्लाई कर देना है। यहाँ पे जो ए है वो आपका अंडर रूट सिक्स का होल स्क्वायर है, एक्स आपका टी है, वैल्यू को पुट कर दीजिए। Then one by two under root six and यहाँ पे log t minus under root six and t plus under root six and plus c. तो यहाँ पे जहाँ पे टी है वहाँ पे आपने क्या लिखना है, x माइनस वन। बस फिर लास्ट में जाके आई कैसे निकालोगे आप, आई आपका निकलेगा I one plus I two. Clear, ठीक है, बात समझ में आ गई आपको। देखिए आंसर आंसर कुछ ना कुछ इसका निकल ही जाएगा, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको शुरू का ही जो मतलब मोस्टली जो शुरू का चेक करते हैं कि बच्चे ने मेथड सही लगाया है, सही डायरेक्शन में जा रहा है, कहीं ये तो नहीं कि ऐसे ही कुछ भी लिख रहा है। तो आपको इस चीज़ की बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन मेरे पास में पूछा जाए तो मैं उसको इंटीग्रेट कैसे करूं। क्लियर। वैसे तो होता क्या है, देखिए जहाँ तक मुझे लगता है, मुझे जो लगता है पता नहीं सही है कि नहीं, आपको जो इंटीग्रेशन का क्वेश्चंस बनते हैं वो ऐसे ही बनते हैं, two x square and six x and plus five. Meaning क्या है कि पी एक्स प्लस क्यू की जरूरत पड़ती नहीं है, पड़ती नहीं है। अगर पड़ जाए तब भी वो चीज़ आपको आनी ही चाहिए, ठीक है। और इस टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको पहले ही करवा रखे हैं जिसमें हमारा रूल बनते हैं एक्स प्लस ए स्क्वायर वाले वन ओवर में, फिर x one over a square minus x square, तो ये सब मैंने पिछले सेशन में अच्छे से आपको समझा रखे हैं, ठीक है। तो अभी देखिए, अभी एक और क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हैं। देखिए अगर अंडर रूट में आ जाए तो क्या करेंगे हम, अगर अंडर रूट में आ जाए, जैसे कि ये है five x plus three integration under root अंडर रूट में आ जाए तो अंडर रूट में देख के आपने घबराना नहीं है कि अंडर रूट में आ गया है, अब हम क्या करें, फिर से वही करना है, पी एक्स प्लस क्यू लेना है। अब ये देखो, इसको आप मानोगे टी तो कुछ भी ऊपर वाला नहीं बनेगा, तो आपने क्या ले लेना है यहाँ पे five x plus three is equal to a. Differentiate, जब आप डिफ्रेंशिएट इसको करोगे तब आपने अंडर रूट को नहीं लेना है, मतलब जो अंदर है टर्म्स अकेली x square plus four x plus ten को ही लेना है, उसी को ही कंसीडर करना है, अंडर रूट पूरा नहीं लेके चलना, ठीक है। एंड प्लस बी, फिर क्या करेंगे, वही चीज़ करेंगे, क्या करेंगे, जैसे सिंपल था, पहले इसको फाइव एक्स प्लस थ्री कर लेंगे, ए आएगा two x and plus four and plus b. उसके ये शुरू के स्टेप्स इंपॉर्टेंट हैं, शुरू के स्टेप भी तो इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, आगे का तो ये है कि स्टार्टिंग गलत तो एंडिंग ऑटोमेटिकली गलत, क्लियर। और कैलकुलेशन बिल्कुल पक्की होनी चाहिए, बिल्कुल सोच समझ के करना है, ऐसा नहीं कि जल्दी में प्लस माइनस का कुछ भी मिस्टेक्स नहीं करना, क्लियर। कंपेयर कर लीजिए आपके कोफिशिएंट को, एक्स को ए से a cancel out, then five by two is equal to a, ठीक है। इसी तरीके से आपने क्या फाइंड आउट करना है, बी करना है, four a plus b is equal to three, और ए क्या था यहाँ पे फाइव बाई टू था, and plus b is equal to three. यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो ये two and ten plus b is equal to three and b is equal to minus seven. अब ये जब दोनों आ गए हैं पुट करने, मतलब कि सारा का सारा वैसे ही करना जैसे मैंने अभी आपको दो क्वेश्चंस बताए हैं। लास्ट में जाके जब आप इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो वो, चलिए मैं कर ही देती हूँ ताकि कोई भी आपको समस्या ना रहे। अच्छा, ए बी तक समझ में आ गया, ठीक है। आप क्या करेंगे, आ, बना लीजिए इक्वेशन, क्या बनेगी, five x plus three is equal to a की जगह पे था फाइव बाय टू, ठीक है, और डिफ्रेंशिएट करके आया था टू एक्स प्लस फोर, और यहाँ पे बी मैंने कितना निकाला है माइनस सेवन। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, यहाँ पे माइनस को लिख लेना बाद में, ठीक है, माइनस सेवन। अब इंटीग्रेट करिए, मतलब कि उसमें वैल्यूज को पुट करिए आई वाले में, then I is equal to five x plus three किसके इक्वल हो गया, इसके इक्वल हो गया five by two, two x plus four plus minus seven and over under root x square plus four x and plus ten and into d x. अब इसको थोड़ा अलग अलग करके लिख लेते हैं। I is equal to five by two आपका कांस्टेंट है, बाहर ले लेते हैं, then two x plus four under root x square plus four x plus ten.
into d x, ठीक है। बीच में साइन है माइनस का, सेवन बाहर ले लीजिए एंड अंदर यहाँ पे आएगा क्या, under root x square plus four x plus ten plus ten, ठीक है, plus ten and into d x, ठीक। ये आपका आ जाएगा आई वन और ये आ जाएगा आई टू। तो दोनों को सॉल्व करके फिर इसका आंसर फाइंड आउट करना है, ठीक है। चलिए आई वन निकालते हैं पहले। आई वन क्या था, फाइव बाई टू, ये आई वन है, okay. I one is equal to five by two and two x plus four over under root x square plus four x plus ten into d x into d x, ठीक है। And is equal to five by two, बाहर ले लिया, सॉरी बार बार नहीं लिखना है। अब हमने इसमें क्या करना है, सब्सटीट्यूशन करनी है। सब्सटीट्यूशन क्या करेंगे, यहाँ पे x square plus four x plus ten है, मतलब इसको अगर टी लेंगे तो ऊपर वाला आ जाएगा, लेकिन हम लेंगे किसको, विदाउट अंडर रूट लेंगे, मतलब कि put x square four x plus ten को टी के बराबर लेंगे, तो ये बन जाएगा two x plus four and is equal to d t and d x over d x. तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ इन टू डी एक्स, ठीक है। ऐसे भी लिख सकते हैं कि इसको two x square plus four and d x is equal to d t, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये बन रहा है, आपको दिख रहा होगा कि two x plus four d x and two x plus four d x is equal to d t. तो यहाँ पे आएगा five by two integrate d t over under root, under root what, t, under root t, मतलब कि फाइव बाई टू एंड इसकी वैल्यू होगी one by two, one by two log में तो आती नहीं है, तो यहाँ भी ऊपर जाएगी तो ये बनेगी minus one by two and into d t. अब सिंपल जो आप इंटीग्रेट करते हो क्या करोगे, यहाँ पे five by two t minus one by two plus one and minus one by two plus one, एक चीज़ को ऐड करते हैं एंड प्लस सी। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे। लास्ट में जाके टी की जो वैल्यू थी वो यहाँ पे पुट कर देनी, क्या, x square plus four x plus ten, ठीक है। कर दूँ, ये भी कर ही देती हूँ, ठीक है, बट आपने भी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है, ऐसे आपको आएगा नहीं, क्लियर। और इसमें तो मेथड ही इंपॉर्टेंट है सीखने वाले। यहाँ पे आएगा ये, देखिए फाइव बाय टू और यहाँ पे आया over two minus one plus two, मतलब वन बाय टू, टी की पावर वन बाय टू, तो यहाँ पे भी टी वन बाय टू, नीचे भी वन बाय टू, तो वो आपका ऊपर चला जाएगा, देन टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा। चलिए करके बता ही देते हैं। तो फाइव आएगा यहाँ पे और यहाँ पे t one by two and plus c. अब अच्छा जी, टी क्या लिया था आपने, ये लिया था, लिख दीजिए क्या आएगा यहाँ पे, x square plus four x and plus ten and one by two को आपको पता कि अंडर रूट में भी लिखते हैं, ठीक है। तो ये आ गया आई वन। इसी तरीके से आपने आई टू को भी निकाल लेना है, जैसे मैंने समझाया कि उसका कोफिशिएंट फिर बाय टू का होल स्क्वायर लेंथ ही है, बट मुश्किल नहीं है, ठीक है। स्टेप से करोगे तो आ ही जाएगा, ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, क्लियर। तो बच्चों अब हम इसके अगले सेशन में आपको करवाएंगे जो कि इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, बाय पार्ट्स, मतलब कि अगर और इस तरीके के क्वेश्चंस आए तो कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, ठीक है, मतलब कि हर एक अलग अलग टाइप का। अब मैं एक चीज़ आपको और बता देती हूँ, ध्यान से सुनिएगा। अगर मेरे पास में क्वेश्चन है x square plus two and under root में भी है x square plus four x and plus ten, तो बच्चों यहाँ पे पी एक्स प्लस क्यू नहीं लगेगा, यहाँ पे पी एक्स प्लस क्यू नहीं लगेगा, इधर ये वाला रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। बात समझ में आ गई? जब आपके पास में ऊपर पावर कम नीचे पावर ज़्यादा होगी तभी ये रूल चलेगा, अगर ये इक्वल है तब नहीं चलेगा, अगर पावर बड़ी है तब नहीं चलेगा। अब इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं तो वो हम आपको बताएंगे नेक्स्ट सेशन में। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि बिल्कुल हम इंपॉर्टेंट चीज़ों पे ही बात कर रहे हैं और ताकि बहुत आपको अच्छे से हेल्प हम दे सकें। एंड वीडियो को भी लाइक कीजिए अगर आपको समझ में अच्छे से आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट करिए कि नहीं आ रहा है तो हम उसको और अच्छे से तरीके से आपको पढ़ाएंगे और इसी तरीके से हमसे जुड़े रहिए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.